हेलो दोस्तों, Educare Nani चैनल में आप सभी का स्वागत है। और जैसे कि आप जानते हैं कि हम लोग आजकल डिज़ाइन सिखा रहे हैं, पैटर्न डालना सिखा रहे हैं कि कोई भी आप sweater बुनते हैं, मफलर बुनते हैं, बच्चों के सूट्स बुनते हैं, तो उसके अंदर आपको एक डिज़ाइन अगर आप डालते हैं तो बहुत ही सुंदर लुक आती है। तो आजकल ये Educare Nani आपको बिल्कुल free of cost knitting classes दे रही हैं। तो जिन्होंने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो उसको शुरू से आप जरूर देखिए, उसमें बहुत सारी चीजें आपको सिखाई गई हैं। तो आज का हम डिजाइन स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। तो ये हमने कुछ फंदे डाल लिए हैं, फंदे भी हमने डाले आपको पहले की वीडियोस में दिखाए थे। तो आइए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बुनेंगे सीधा फंदा। तो ये हमने दो सीधे फंदे बुन लिए हैं। अब हम बुनेंगे दो उल्टे फंदे। दो फंदे उल्टे बुनने के बाद दो सीधे फंदे बुनेंगे। तो इसी तरीके से हम सिलाई को कर लेंगे। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, ऐसे करते करते हम सिलाई को बुन लेंगे। अगर आप शुरू से knitting के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं कि कौन सी सिलाई को आपको चूज करना चाहिए, कौन सा ऊन आपको लेना चाहिए, तो आप ऐसे में क्या करेंगे, आप स्टार्टिंग से सारी वीडियोस को देखिए, उसमें सब कुछ आपको बहुत ही इजी मैनर में बताया गया है। देखिए ये एक सिलाई हो गई है, तो ये इस तरीके से लग रहा है। अब हम करेंगे नेक्स्ट सिलाई, इसको पलट लेंगे और अब हम ये चेक करेंगे कि फंदा उल्टा है या सीधा है। तो देखिए ये उल्टा फंदा आ रहा है। और अगर आपने वीडियो नहीं देखी है पहले की, जिसमें हमने ये भी बताया है कि फंदे को उल्टा और सीधा कैसे पहचाने, तो जैसे कि ये उल्टा फंदा था तो हम उल्टे पे उल्टा ही फंदा बुनेंगे। तो दो फंदे हमें उल्टे बुनने हैं, फिर दो फंदे हम सीधे बुनेंगे। तो इसी तरीके से हमें ये सिलाई को भी पूरा करना होगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस चल रही हैं, तो उसका बिल्कुल फायदा उठाइए, खुद भी आप सीखिए और लोगों को भी, अपने रिलेटिव्स को, अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर कीजिए वीडियोस को। और जैसे जैसे आप इनको फॉलो करेंगे, इनको प्रैक्टिकली बना के देखेंगे, तो बहुत ही ईजी मेथड से इनको सिखाया जा रहा है, तो आप डेफिनेटली इनको सीख जाएंगे। तो प्रैक्टिस करिए, प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है। तो देखिए दो सिलाई हम बुन चुके हैं और ये देखिए ये इस तरीके से आ रहा है। अब हमें क्या करना है, अब हमें सीधा फंदा बुनना है। अब हमें ये नहीं देखना है कि उल्टा था फंदा या सीधा फंदा था, तो हम एक एक करके सारे फंदे सीधे बुनते जाएंगे।
अगर आपको हमारी knitting classes free of cost अच्छी लग रही हैं, जो Educare Nani दे रही हैं, तो इनको ज़रूर लाइक कीजिए। अभी आप देखते देखते भी इसको लाइक कर सकते हैं और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे मोटिवेशन मिलता है। साथ ही साथ वहां पर सब्सक्राइब का एक बटन आ रहा है, उसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। उसको बेल आइकन को दबाने के बाद में जो भी नई वीडियोस अपलोड होंगी वो डेफिनेटली आप तक उसका नोटिफिकेशन जरूर जाएगा। तो देखिए हमने एक सीधी सिलाई बिल्कुल पूरी तरीके से बुन ली है। अब हमें नेक्स्ट क्या करना है, अब हमें उल्टा फंदा बुनना है। अब हम ये चेक नहीं करेंगे कि हमने पहले क्या बुना था, बिना सोचे समझे आपको उल्टा बुन देना है। एक एक करके आप फंदों को उल्टा उतारते जाएंगे। तो ऐसे करते करते आप पूरी सिलाई को उल्टा बुन देंगे। और जैसे हम आपको सिखा रहे हैं ना, तो आप क्या कर सकते हैं कि बाद में आप भूल नहीं जाएं, इसके लिए आप छोटे छोटे पैटर्न्स बना के रख सकते हैं। जैसे हम आपको बने बनाए पैटर्न्स भी दिखा रहे हैं, इस तरीके से आप पैटर्न्स को बना बना के भी रख सकते हैं। तो देखिए अब तक हम चार सिलाइयां बुन चुके हैं, जिसमें हमने शुरू में दो में पैटर्न डाला है और दो हमने एक तरह से प्लेन तरीके से बुन दी हैं। अब हम क्या करेंगे, अब हम फिर दोबारा से सबसे पहले आप ये देखेंगे कि जो नीचे जो बुनाई हमने सबसे पहले स्टार्टिंग में ली थी तो वो हमने सीधे फंदे बुने थे। अब हम क्या करेंगे, उल्टे फंदे बुनेंगे। तो दो फंदे आप उल्टे बुन लेंगे और फिर दो फंदे आप सीधे बुनेंगे। तो आप नीचे का पैटर्न जो सबसे स्टार्टिंग में आपने पैटर्न बनाया था उस पर आप ध्यान रखेंगे। अगर सीधे फंदे आपने दो से स्टार्टिंग करी है तो अब आपको दो उल्टे फंदों से स्टार्टिंग करनी है। तो यानी सीधे फंदों पे उल्टे और उल्टे फंदों पे सीधे लेने हैं और बाकी हम इसको बुनेंगे इवन नंबर में। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इस तरीके से आप सिलाई को कर लेंगे पूरा। तो देखिए ये सिलाई भी हमारी हो गई। अब नेक्स्ट सिलाई में हम क्या करेंगे, फिर हम चेक करेंगे कि उल, फंदे उल्टे हैं या सीधे हैं। तो थे, देखिए फंदे थे उल्टे, तो अब हमने क्या करा, फिर सीधा फंदा बुन दिया। तो दो सीधे दो उल्टे, इस तरीके से आप बुनते जाएंगे। तो देखिए दोस्तों हमने आपको पैटर्न बुन के दिखाया है। ये देखिए, तो दो सिलाइयों में हमने पैटर्न डाला था, फिर दो प्लेन थी और फिर दो में हमने पैटर्न डाला है। तो अभी आपको पैटर्न बहुत ज्यादा नहीं पता चलेगा, क्योंकि जब तक हम कुछ पैटर्न 10 से 12 सिलाइयों का नहीं बनाते हैं जब तक पता नहीं चलता है। तो इसमें आपको क्या करना है कि दो सिलाइयों में आपको डालना है पैटर्न एंड then उसके बाद में आपको दो सिलाइयां बिल्कुल प्लेन बुन लेनी है। फिर उसके बाद में दो सिलाइयों में पैटर्न डालना है जैसे कि हमने डाला है। इसके बाद में फिर से दोबारा से दो प्लेन बुन लेनी है। तो हम आपको एक सैंपल दिखा देते हैं कि वो देखने में कैसा लगेगा। तो देखिए देखिए बनके तैयार इस तरीके से होगा। बहुत छोटा छोटा उभरा उभरा सा डिजाइन आता है और बहुत सुंदर लगता है। तो इसको आप लाइट कलर में, जितना ज्यादा लाइट कलर होगा, जैसे कि व्हाइट होता है, येलो होता है, बेबी पिंक, क्रीम कलर, तो जितना आप लाइट कलर लेंगे ये उतना ही सुंदर लगेगा। और इस bunai को आप बेबी सूट से लेके बड़े स्वेटर्स, जो बड़े लोग स्वेटर्स पहनते हैं उन तक के में भी आप डाल सकते हैं। तो ये पैटर्न बहुत ही सुंदर लगता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कीजिए और नोटिफिकेशन आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। और कमेंट करके भी आप हमें बता सकते हैं कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं और आपको किस तरीके की वीडियोस और चाहिए, तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप रेडीमेड woollen items ऑर्डर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर है Educare Nani का, तो उस पर आप Watsapp या कॉल करके भी अपने ऑर्डर की बुकिंग करा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, और आगे अभी हम आने वाली वीडियोस में आपके लिए नए नए डिजाइन और पैटर्न लेके आएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, thank you.